जय माँ इंद्राक्षी, जय अम्बे। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज बहुत ही अच्छा सब्जेक्ट है, मानसिक तनाव और ग्रह क्लेश। कई बार हमारे घर में छोटी छोटी सी बातों पर तनाव रहता है और घर में वो तनाव, वो क्लेश हमारी मानसिक स्थिति को भंग कर देता है। पति पत्नी के बीच कई बार बहुत झगड़ा रहता है। हमेशा पति चाहे कि झगड़ा ना हो, हमेशा पत्नी चाहे कि झगड़ा ना हो, लेकिन कोई ना कोई ऐसा इशू, ऐसा छोटा सा सूत्र, तिनका भर, राई भर पैदा हो जाता है कि मानो पहाड़ जैसा क्लेश हो जाता है। भगवती का एक बहुत ही छोटा सा मंत्र है, आपकी डायरी में ये मंत्र लिखा होना चाहिए। हम ऐसी कामना नहीं करते हैं कि आपके घर में क्लेश हो, लेकिन कई बार ऐसी स्थिति आपके घर में, आपके परिवार में या आपके कहीं रिश्ते नाते संबंधी में जानकारी में बन जाती है। आप ये मंत्र उनको बता सकते हैं, एक परोपकार का काम आप कर सकते हैं। कई बार माताएं हमें बेटी के लिए फ़ोन करती हैं कि शर्मा जी बेटी के घर में तनाव रहता है और बेटी दुखी तो माँ दुखी। इसीलिए ये मंत्र बहुत काम का मंत्र है, आप इसे ज़रूर लिखिएगा। मैं आज का पहले पंचांग पढ़ देता हूँ, फिर मैं आगे की बात करता हूँ। ग्यारह जुलाई सन 2022 दिन सोमवार, आषाढ़ माह शुक्ल पक्ष संवत दो हज़ार उनासी, तिथि आज द्वादशी है और प्रदोष का व्रत है। नक्षत्र अनुराधा, राहु काल साढ़े सात से नौ, दिशा शूल पूर्वा दिशा। भगवान न करे कि किसी के घर में तनाव रहता हो, कलेश रहता हो। उन महिलाओं के हृदय से पूछिए जो घर को बहुत सुंदर से संवारना चाहती हैं, बनाना चाहती हैं, लेकिन उसके बावजूद भी घर का तनाव है, घर का कलेश है कि जाता नहीं। कई बार अच्छी जॉब ना होना, घर में अच्छा पैसा ना होना, घर में हारी बीमारी होना, घर में नज़र लग जाना, घर में बड़ा कोई vastu दोष होना भी हमारे घर में तनाव का कारण बनता है। बाहर किसी से कलेश हो जाना और वो गुस्सा घर में आकर के उतर जाना, वो भी एक कलेश बन जाता है। सबसे पहले मैं आपको जगजननी माँ इंद्राक्षी दुर्गा का एक मंत्र लिखवा देता हूँ। आइए आप वो मंत्र नोट करें।
लिखें, ओम शौम शोक विनाशिनी भ्याम नमः। दोबारा सुने, ओम शौम शोक विनाशिनी भ्याम नमः। ये भगवती का मंत्र है। इस मंत्र को दुर्गा देवी यानी कि इंद्राक्षी माता का ध्यान करते हुए आप इस मंत्र को एक माला प्रतिदिन पढ़ें और जब पढ़ें तो कटोरी में थोड़ा जल रख लें और भगवती से जगजननी से प्रार्थना करें, हे जगदम्ब भवानी, हे मैया, आप मेरी माँ हैं और हे माँ, अपनी बेटी को सुखी बना दें, अपने बेटे को सुखी बना दें, अपने परिवार को सुखी बना दें। और इस मंत्र की एक या तीन माला लाल चंदन से या रुद्राक्ष की माला से भगवती को धूप दीप दे करके पढ़ें। बाद में जो कटोरी में जल है फूंक मारें और वो जल या तो आटे में मिक्स कर लें, अगर महिलाएं कर रही हैं सब्जी में मिक्स कर सकती हैं, पुरुष कर रहे हैं तो घर में उस जल का छींटा दें, टॉयलेट बाथरूम को छोड़ करके सारे घर में छींटा दें या सबको चरणामृत के रूप में थोड़ा थोड़ा पीने के लिए दे दें। आप ये प्रयोग हर मंगलवार करें या प्रतिदिन करें, कुछ दिन तक, जब तक क्लेश नष्ट ना हो जाए, समाप्त ना हो जाए, और उसके बाद चाहे प्रत्येक मंगलवार कर लें या प्रत्येक अष्टमी कर लें, बहुत अच्छे सुख की प्राप्ति होगी। आपको लगता है कि यही व्यक्ति हमसे बहुत लड़ता है, चाहे कई बार पुत्र भी हो सकता है, कई बार कोई और भी हो सकता है, कोई कोई भी हो सकता है, घर का परिवार का सदस्य, नाम लेता हुआ थोड़ा अजीब लगता है मुझे, इसलिए मैं कोई भी कोई भी कह के आपसे काम चला रहा हूँ। अब क्या करें, जो कोई भी आपको लगता है तो आप जब उसको दूध दें तो यही मंत्र पढ़ के दें, पानी दें तो यही मंत्र पढ़ के दें, रोटी दें, हलवा दें, कुछ भी दें, यही मंत्र पढ़ के दें। क्यों? जैसा खाए अन्न वैसा होए मन, जैसा पिए पानी वैसी बोले वाणी। जी, तो आप इस भावना से उसको करके दें ताकि उसका मन आपसे प्रफुल्लित रहे, मन खुश रहे, भगवती का शुभ आशीष आपके परिवार में दौड़ता रहे, किसी तरह की आपके परिवार में कोई दिक्कत ना आए। ठीक है, बहुत अच्छा मंत्र है। और इसी मंत्र में स्वाहा लगा करके, जहाँ नमः लिखा है फिर नमः नहीं बोलेंगे, स्वाहा ओम शौम शोक विनाशिनी भ्याम स्वाहा। ग्यारह आहुति या इक्कीस आहुतियां भी इस मंत्र से आप दे सकते हैं आय अष्टमी या मंगलवार के दिन। ठीक है, नहीं तो केवल इसको आप जपते रहें, बहुत अच्छा परिणाम धीरे धीरे आपको मिलेगा।
और गुरु पूर्णिमा का पर्व है, बहुत लोग, हजारों लोग दीक्षा के इंतज़ार में हैं। गुरु पूर्णिमा में माँ भगवती का शुभ आशीष लेकर के, गुरु महाराज का शुभ आशीष लेकर के, गुरु पूर्णिमा के बाद जो लोग दीक्षा लेना चाहते हैं, या तो गुरु पूर्णिमा के दिन या गुरु पूर्णिमा के बाद अपना नाम, मोबाइल नंबर एंड फ्रॉम, आप कहाँ से हैं, सब लिखवाते रहना। फिर धीरे धीरे आप सबको गुरु दीक्षा मिल जाएगी। कैसे मिलेगी वो हमारे संस्थान से आपको सब बता दिया जाएगा और आप हमसे जुड़ जाएंगे। गुरु शिष्य का रिश्ता जो होता है वो पिता पुत्री की तरह होता है, पिता पुत्र की तरह होता है, वात्सल्य का रिश्ता होता है। एक टीचर की तरह गुरु अपने शिष्यों को दीक्षा देता है, शिक्षा देता है, वो रिश्ता बन जाता है। तो गुरु दीक्षा किसी भी लालच में, लोभ में नहीं गुरु दीक्षा ली जाती और ना ही दी जाती। अंतःकरण में जब आपके प्रति कोई श्रद्धा आती है कि भाई हम आपको अपना गुरु बनाना चाहते हैं, तभी आप उस दीक्षा की तरफ आगे बढ़ें, अन्यथा दीक्षा का कोई मायने नहीं रह जाता। आइए बात की है जगजननी के मंत्र की, जुड़ते हैं इंद्राक्षी दुर्गा माँ से।
ॐ सिन्दूरारुणविग्रहां त्रिनयनां माणिक्यमौलिस्फुरा स्तारानायकशेखरं स्मितमुखी बापेन वक्षोरुवां पाणिभ्यामलपूर्णरत्नचषकां रत्नोत्परां बिभ्रति सौम्यां रत्नघटस्थरक्तचरणां ध्यायेत्पराम् अम्बिकां। खड्गं चक्रगदेषु चापपरिगान् शूलम्बुशुण्डिं शिरा शङ्खं संददतीं करे स्त्रीनयनां सर्वाङ्गभूषावृतां नीलासमद्युतिमास्य पाददशकां सेवे महाकालिकां यामास्तो स्वपितैहरो कमलजो हन्तुं मधुं कैटवम्। विद्युद्दामसमप्रभां मृगपते स्कन्दस्थितां भीषणां कन्याविः करवालखेटविलसा धस्ताविरासेवितां हस्तेश्चक्रगदाशिखेटविशिखां चापं गुणं तर्जनीं बिभ्राणामलिलात्मिकां शशिधरां दुर्गां त्रिनेत्रां भजे।
कवच बना लें। भगवती आप सबका कल्याण करें। ओम बोलते हुए नेत्र खोलें, सामान्य हो जाए। हमें गुरु पूर्णिमा में क्या विशेष करना चाहिए? जिन्होंने अपने अपने गुरु धारण किए हैं, जहाँ से भी है, वो सारी जो वीडियो है वो आज आपको मिल जाएगी या कल सुबह तक मिल जाएगी। कोशिश की जाएगी कि आज ही आपको प्राप्त हो जाए, उसे सुन लेना। और इसी के साथ साथ कुछ टीवी चैनल्स पर भी हमारा गुरु दीक्षा को लेकर के कार्यक्रम आएगा, तो उसकी भी जानकारी आपको मिल जाएगी। कितने कितने बजे वो कार्यक्रम टीवी चैनल पर आएगा, दो तीन चैनल्स पर आएगा, तो उसको भी आप ज़रूर सुन लीजिएगा, देख लीजिएगा, ठीक है। और बाकी हमारी शुभकामनाएं जितने भी लोग हमें सुनते हैं, देखते हैं, सबके लिए हमारा बहुत बहुत प्रेम, शुभ आशीष और शुभकामनाएं। इन्हीं वक्तव्य के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय जय अम्बे।
अ, मेरी बार बार आंखों की नाड़ी फट जाती थी, तो डॉक्टर ने मेरे को बोला कि ये क्या कैसे हो गया। मेरे तीस साल की प्रैक्टिस में कभी भी इस आंख की रोशनी चली गई थी, तो वो मेरी मैं मंत्र करती थी, आपने मेरे को बताया था, तो उस मंत्र से मेरी रोशनी वापस आ गई। मेरे को काला मोतियाबिंद है, तो हाँ अब ठीक है, इस रोशनी आंख में आ गई। तो वो मैं वो बोले कि मैं बड़ा हैरान हूँ कि रोशनी ये वापस आ कैसे गई, तो आपकी कृपा से आई।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध hasth rekha एवं vastu विशेषज्ञ Prof.Dharmender sharma जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।